परिचय हेलो बच्चो आज हम परमानों के क्वांटम यांत्र की ये मौडल के बारे में सीखेंगे द्रव्य का द्वेत वहवाहार तरंग तथा कन के प्रकार का होदा है हाईजेन बर्ग का अनिश्चित्ता का सिध्धान्त केवल छोटे कड़ों जैसे की इलेक्ट्रोन पर लागू होता है परमानों का वहक्षित्र जहां इलेक्ट्रोन पाए जाने की प्राइक्ता सर्वाधिक रहती है कक्षक कहलाता है कक्षकों की विशेशता ये होती है कि इनके कौंटम संख्याएं कहलाने वाली संख्याओं के सेट होते हैं इलेक्ट्रोन कक्षक की उर्जा, आकार, आकरिती तथा दिशा को तीन कौंटम संख्याओं के उपयोग द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है ये मुख्य कौंटम संख्या, दिगंशी कौंटम संख्या तथा चुमकिये कौंटम संख्या होती है आईए आज हम इस एकक के माध्यम से पर्मान के कौंटम या अंत्रकिये मौडल के बारे में सीखेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे द्रव के द्वेत वहवाहार पर चर्चा करना, हैजनबर्ग के अनिश्चित्ता सिधान्थ को समझना, परमाणू के क्वांटम यांत्र की ये मौडल का वर्ण करना, परमाणू के क्वांटम यांत्र की ये मौडल की ओर द्रवे का द्वेत वहवाहार 1923 में फ्रांसीसी भौतिक वज्ञानिक लुई दे ब्रागली ने कहा कि प्रकाश की तरह द्रवे की भी द्वेत प्रकृती होती है ये तरंग तथा कंड दोनों के ही कुण प्रधशित करता है उसने वी वेक से गतिमान M द्रवे मान के एक कंड से संबंधित तरंग के तरंग तैर्थ लेम्डा की करना के लिए एक संबंध बताया जो निम्रांकित है लेम्डा बराबर H बटे MV या लेम्डा बराबर H बटे P जहां H प्लांक का स्थिरांक और P कंड का संबेख है गतिमान द्रवे कड़ूं या वस्तूं से संबंधित तरंगें द्रवे तरंगें या दे ब्रॉगली तरंगें कहलाती हैं ब्रॉगली की अवधारना के अनुसार इलेक्ट्रोन ना किवल कण होते हैं बलकियों से तरंगों के भीकून संबंधित रहते हैं इसलिए तरंग के कला में संपून होने के लिए कक्षा की परिधी तरंग देर्थ लेम्डा का पून गुड़ज होना चाहिए इसलिए दो पाई आर बराबर एन लेम्डा जहां आर कक्षा की तरिजिया तथा एन एक पोड़ांख है लेकिन दे ब्रॉकली के समिकरन से हम जानते हैं कि लेम्डा बराबर एच बटे एमवी अता है दो पाई आर बराबर एन गुड़ें एच बटे एमवी एमवी आर बराबर एन गुड़ें एच बटे दो पाई हैजनबर्ग का अनिश्चित्ता सिध्धांद हैजन पर्ग के अनिश्चित्ता के सिध्धान्द के अनुसार किसी छोटे करण जैसे की इलेक्ट्रॉन की सही स्थिती तथा सही वेग का एक साथ निर्धारन करपाना असंभव है गनतीय रूप से इसे निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है डेल्टा एक्स गुणे डेल्टा पी बड़ा है या बरावर है एच बठे चार पाई के जहां डेल्टा एक्स बरावर स्थिती में अनिश्चित्ता डेल्टा पी बरावर संवेग में अनिश्चित्ता बरावर M डेल्टा वी, डेल्टा वी कण के वेक में अनिश्चित्ता है, M कण का द्रविमान है, H बराबर पलांक का स्थिरांग है, आताहा ये निशकर्ष निकाला जा सकता है कि यदि छोटे कण की वास्तविक एस्थिती ग्यात की जा सकती है, तो इसके वेग या समवेग को ग्यात करने में अनिश्चित्ता अधिक होगी तथा वेग सही ग्यात होने पर इस्थिती अधिक ग्यात नहीं होगी अनिश्चित्ता सिध्धान्द का महत्व हैजन बर्ग का अनिश्चित्त का सिध्धान्द केवल सूख्ष्म दर्शी से देखी जा सकने वारी वस्तूओं के लिए महतपून है तथा ये बड़ी वस्तूओं पर लागू नहीं होता है अती सूख्ष्म वस्तूओं जैसे की लेक्ट्रॉनों के मामले में प्रकाश की फोटॉन के कंड से टकरानी की क्रिया कंड को इसके समाने पत से काफी विचलित कर देगी इसके परिडाम सो रूप कंड को देखने के लिए प्रयोक्त किये गए एक एकल फोटॉन के प्रभाव के कारण कंड के प्रक्षे पत तथा वेग एवं समवेग में काफी परिवर्तन आ जाएगा इस प्रकार अती सुक्ष्म कर्ण की इस्तिती मापने की कारवाही इसके समवेग को परिवर्तित करतेगी फोटॉन, इलेक्टॉन से टकराने पर इसे अप्रतियाशित दिशा में भेज़तेगा हमारे दैनिक चीवन में इस सिध्धान्थ का कोई महत्व नहीं है ऐसा इसलिए क्योंकि हम प्राया केवल बड़ी वस्तूओं के संपर्क में आते हैं इन वस्तूओं को हम नगन आँखों से देख सकते हैं और इससे इनकी गती में परिवर्तन नहीं होता इन वस्तूओं की स्थिती तथा वेग परिशुद्धता पूर्वक मापे जा सकते हैं क्यूंकि इन उधारणों में वस्तू तथा मापक युक्ती के बीज अंतरक्रिया के कारण वस्तू की स्थिती तथा वेग में परिवर्तन नगने रहता है उधारण एक मिली ग्राम द्रवेमान वाले एक धुलकन की स्थिती में अनिश्चित्ता की गरना करें यदि इसके वेग में अनिश्चित्ता 5.5 गुणे 10 की घात रण 20 मीटर प्रति सेकिंड है हल दिया है डेल्टा V बराबर 5.5 गुने 10 की घाथ घटा 20 मीटर 30 सकंड M बराबर 1 मिली क्राम जो की बराबर है एक गुने 10 की घाथ घटा 3 क्राम के H बराबर 6.626 गुने 10 की घाथ घटा 34 जूल सेकंड सूत्र से डेल्टा X गुने M डेल्टा V अधिक है या पराबर है H बटे 4 पाई के इस्थिती में अनिश्चित्ता निम्ना नुसार ग्याद की जा सकती है डेल्टा X अधिक है या पराबर है H बटे 4 पाई M डेल्टा V के ह डेल्टा V M के मान प्रतिस्थापित करने पर हम पाते हैं कि डेल्टा X अधिक है या पराबर है 6.626 गुणे 10 की खाथ घटा 34 बटे 4 गुणे 3.14 गुणे 10 की खाथ घटा 3 गुणे 5.5 गुणे 10 की खाथ घटा 20 के डेल्टा X अधिक है या पराबर है 9.59 गुणे 10 की खाथ घटा 13 मीटर के बोर मॉडल की विफलता के कारण बोर के मॉडल में इलेक्ट्रोन की तरंग प्रकृति पर विचार नहीं किया गया कक्षा को केवल तभी परिभाशित किया जा सकता है जब इलेक्ट्रोन की सही स्थिति तथा उसी समय उसका सही वेक ये दोनों ही ग्याथ हों हैजनबर्ग अनिश्चित्ता सिध्धांत के अनुसार ये संभव नहीं है हाइडरोजन परमानु का बोर का मॉडल द्रवे की दोयति प्रकृति को भी उप्यक्षित करता है तथा ये हैजनबर्ग अनिश्चित्ता सिध्धांत के विपरीद भी है परमाणू का कौन्टम यांत्र की ए मौडल कौन्टम यांत्र की एक सैध्धांतिक विज्ञान है जिसमें पदार्थ की दोयत प्रकृती पर विचार किया जाता है हाइडोजन परमाणू और श्रोडी जल समीकरण Qandum Yantriki के आधार पर परमाणू का एक नया model विकसित किया गया और ये model quantum Yantriki model कहलाया इस model में किसी परमाणू में electron के वेवहार को एक समीकरण द्वारा विक्त किया जाता है जो शुरोडिंजर तरंग समीकरण कहलाता है जहां X, Y और Z तीन इस्थान निर्दशांग है M एलेक्ट्रॉन का द्रवेमान है H प्लांक का स्थ्रांग है और E एलेक्ट्रॉन की कुलूरजा तथा V इसकी स्थितिज ऊरजा है जाई एलेक्ट्रॉन तरंग का आयाम है और ये तरंग फलं कहलाता है कभी-कभी श्रूटिंजर तरंग फलन को इस रूप में लिखा जाता है H जाई पराबर E जाई जहां H एक गणितिये संकारक है जो हैमिल्टोनियन संकारक भी कहलाता है जाई का महत्व चुंकि एक गतिमान इलेक्ट्रोन एक तरंग से संबध होता है और तरंग को पूर्टिया इसके आयाम दोरा निर्धारित किया जाता है इसलिए जाई का अर्थ इलेक्ट्रोन तरंग के आयाम से होता है इसका कोई भौतिक महत्व नहीं होता हाला कि जाई के वर्ग अर्थाद जाई वर्ग का भौतिक महत्व होता है इलेक्ट्रोन तरंग में जाई वर्ग किसी बिंदू पर इलेक्ट्रोन की तीवर्दा बताता है दूसरे शब्दों में जाई वर्ग का ग्यान किसी क्षित्र विशेश में इलेक्ट्रोन की प्रायक्ता का निर्धारन करने में सहायक होता है अता जाईवर्ग को प्राइक्ता घनत्व तथा जाई को प्राइक्ता आयाम माना जा सकता है हाइडोजन परमाडूं के लिए श्रोडिंजर समिकरन का हल इलेक्ट्रोन द्वारा घेरे जा सकने वाले उटजायस्तर तथा इलेक्ट्रोन का तरंग फलंग पताता है कखशक तथा कौन्टम संख्याएं कखशक को नाभि के परिता ऐसे स्थान के क्षित्र के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जहां इलेक्ट्रौन पाई जाने की प्राइत्ता सबसे अधिक रहती है कक्षकों को संख्याओं के एक समुच्च से निर्दिष्ट किया जाता है, जो कौन्टम संख्याएं कहलाती हैं, एलेक्ट्रोन, कक्षक की उर्जा, आकार, आकरिती तथा दिशान निर्दिष्ट करने के लिए तीन कौन्टम संख्याएं आवश्चक होती हैं, ये मुख्य कौ कॉंटम संख्या यानि N मुक्चे कॉंटम संख्या हमें बताती है कि किस मुक्चे औरजास्तर में इलेक्ट्रॉन उपस्दित है ये कोई धनात्मक पोड़ांग जैसे की एक, दो, तीन, चार इत्यादी हो सकती है इन संख्याओं से संगत उर्जास्तरों या उर्जा कोशों को KLMN इत्यादी के रूप में निर्दिष्ट किया जाता है एक हाइडोजन परमाणों में इलेक्ट्रॉन की उर्जा निम्र संबंध द्वारा मुक्चे कॉंटम संख्या से संबंधित है इन बराबर घटा के वर्ग कुने दो गुने 5 वर्ग गुने M गुने E की घथ 4 बटे N वर्ग गुने H वर्ग बराबर घटा 2.18 गुने 10 की घात घटा 18 बटे N वर्ग जूर जहां M बराबर इलेक्ट्रोन का द्रविमान E बराबर इलेक्ट्रोन का आवेश H बराबर प्लांक का इस्तरांक E N बराबर N वे मुख्यकोश में इलेक्ट्रोन की उर्चा N बराबर मुख्यकोश को निर्दिष्ट करने के लिए प्रयुक्त मुख्यक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक्वक ये उस कक्षक की आगरिती भी निर्धारित करता है जिसमें इलेक्ट्रोन इस्थित होता है। ये निर्धारित करता है जिसमें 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 इस्थित होता है। चार उपकोश, चार S, चार P, चार D और चार F होते हैं। चुम्ब की एक कक्षक कॉंटम संख्या यानि M, L चुम्ब की एक कक्षक कॉंटम संख्या किसी विशेश उपकोश में एलेक्टोन अबर की विभन दशाओं से सम्बंधित होती है। ये विभन दुशाएं कक्षक कहलाती है। एक मुखे उर्जा इस्तर के अंदर एक विशेश उपकोश में कक्षकों की संख्या ML तक के मानों की संख्या से व्यक्त की जाती है जो L के मानों पर निर्भर होती है शोने के माध्यम से जमा L से घटा L तक ML रेंज के मान संभव है अता कुल दो L जमा एक मान होते हैं अता किसी उपकोश में कक्षकों की संख्या दो L जमा एक होती है L बराबर शुने के लिए ML का केवल एक मान ML बराबर शुने हो सकता है इस कार्थ है कि S उपकोश में केवल एक कक्षक है L बराबर एक के लिए ML के तीन मान जमा एक शूने और घटा एक हो सकते हैं इस कार्थ है कि P उपकोश में तीन कक्षक है L बराबर 3 के लिए MLK साथ मान जमा 3, जमा 2, जमा 1, 0, घटा 1, घटा 2, घटा 3 हो सकते हैं इसकार्थ है कि F उपकोश में 7 कक्षक हैं प्राचकरन कौन्टम संख्या MS प्राचकरन कौन्टम संख्या प्राचकरन कौनिये संवेक की दिशा निर्धारित करता है प्राचकरन कौनिये संवेक कौन्टिक गृत होता है और अब चुने गए अक्ष के सापेक्ष, इसकी केवल दो दिशाय हो सकती हैं प्राचकरन कौन्टम संख्या के केवल दो मान, जमा 1, घटा 1 हो सकते हैं जमा हाफमान दक्षणा वर्त प्राचकरन को इंगित करता है, जिसे उपर की ओर संकेत करने वाले तीर द्वारा प्रदशित किया जाता है। परमाडू कक्षकों की आकरिती एक कक्षक तरंग फलन जाई के दो फलनों, त्रिजिये फलन तथा कौन ये फलन के गुणन फल के रूप में लिखा जा सकता है। इसलिए संपून तरंग फलन एक कक्षक को प्रदशित करता है, जिसमें त्रिजिये भाग जाई यानि आर कौन्टम संख्याउं N और L पर निर्भर होता है। और ये हमें कक्षक के आगार के बारे में बताता है। जबकि कोनी भाग कौन्टम संख्याउं L और M L पर निर्भर होता है। और ये हमें कक्षक की आगरिती के बारे में बताता है। धनात्मक एवं रणात्मक चिन्न ये बताते हैं कि किसी क्षेत्र विशेश में कक्षक तरंग फलन धनात्मक है या रणात्मक। ये देखा गया है कि S कक्षक कोन्य तरंग फलन से स्वतंत्र होते हैं। सभी S कक्षक गोलिये सम्मे दिखोते हैं। पी और डी कक्षक त्रिज्जिये तथा कोणिये तरंग फलंग पर निर्भर होते हैं प्राइक्ता घनत्व नाभिग से दूरी के फलंग के रूप में जाई वर्ग का ग्राफ प्राइक्ता घनत्व वक्र कहलाता है नाभिक के परिता वह स्थान क्षित्र जहां इलेक्ट्रोन पाई जाने की प्राइक्ता सर्वाधिक रहती है कक्षक कहलाता है सीमा सतह आरेक परिसीमा सतह को परिप्रिष्ट भी कहा जाता है जिसे किसी कक्षक के लिए स्थान में आरेक्षित किया जाता है जस पर प्राइक्ता घनत्व जाई वर्ग का मान स्थिर हो परिसीमा सतह है जो अधिक्तम प्राइक्ता माना की 90 प्रदिशत वाले क्षित्र को परिसीमित करती है कक्षक की आकरिती को सर्वोत्तम धंग से वढ़नित करती है S कक्षक के लिए परिसीमा सतह आरेकों की आकरिती गोलिये होती है हालकि S कक्षक का आकार N के मान में बढ़ोत्री के साथ बढ़ जाता है तीन दो पी कक्षकों के सीमा सते हैं आरेक गोलिये नहीं होते प्रतेग पी कक्षक में दो पालियां होती हैं जो नोट कहलाने वाले शोनने प्राइक्टा के शेत्र द्वारा प्रतक होती हैं तीन दो पी कक्षक क्रमशा X, Y और ZX पर होते हैं तथा दो पी X, दो पी Y और दो पी Z के रूप में निर्दिष्ट किये जाते हैं कक्षकों का आवेश अबर चित्र X कक्षकों के लिए एलेक्टरौन पाई जाने की प्राइक्ता एक विशिष्ट दूरी पर सभी दिशाओं में समान रहती है दूसरे शब्दों में X कक्षक गोलिये सम्मिती के होते हैं उच्छे तर उड़ जास्तरों वाले X कक्षक भी गोलिये सम्मिती के होते हैं हाला कि वे अधिक विसरित होते हैं तथा इनके अंदर गोलिय कोश होते हैं जहां इलेक्ट्रोन पाई जाने की प्राइक्ता शूने रहती है ये गोलिय नोड कहलाते हैं दो S कक्षकों में एक गोलिय नोड होता है कक्षकों की ऊरजाएं किसी परमाणों में विबन कक्षकों की आपेक्षिक ऊरजाएं निरूपित करने वाला आरेक ऊरजाइस तर आरेक कहलाता है हाइडोजन परमाणों में केवल एक एलेक्ट्रोन होता है जो तलस्त अवस्था में कक्षक में उपस्तित होता है हालकि उत्तेजित अवस्था में एलेक्ट्रोन कूद कर किसी अन्य उचितर उड़ जैस्तर वाले कक्षकों में जा सकता है हाइडोजन तथा हाइडोजन जैसे दूसरे पड़माणों में किसी विशेश उर्जायस्तर के सभी कक्षकों की उर्जाएं समान होती है उधारण के लिए 2S और 2P कक्षकों की उर्जाएं समान होती है समान उर्जावाले कक्षक सम्भरंश कक्षक कहलाते है बहु इलेक्ट्रोन पर्माडों का उर्जाइस्तर आरेक बहु इलेक्ट्रोन पर्माडों के मामले में विविद कक्षकों की उर्जाएं ना केवल ना भी किये आवेश पर बल्कि पर्माडों में उपस्तित दूसरे इलेक्ट्रोनों पर भी निर्भर होती हैं इस आरेक की मुख्य विशेशताएं निम्न है किसी विशेश उर्जास्तर के विभिन उपकोशों की विभिन उर्जाएं हो सकती है उधारण के लिए 2S उपकोश की उर्जा, 2P उपकोश की उर्जा से भिन होती है किसी विशेश उर्जास्तर में पहल के उच्छता मान वाले उपकोशों की उर्जा उच्छतर होती है किसी विशेश उर्जास्तर में विभिन प्रकार के उपकोशों की उर्जाओं का बढ़ता क्रम निम्न है N का मान बढ़ने के साथ निम्नतर उरजास्तर के कुछ उपकोशों में उचछ उपकोशों की तुल्ला में उरजा अधिक हो सकती है विभिन उपकोशों की उरजाओं का बढ़ता क्रम निम्न है एक बहु एलेक्ट्रॉन परमाणू में विभिन उपकोशों की उड़ जाओं के आप एक शिक्रम को N जमा ल नियम की सहायता से पूर्वा नुमा नित किया जा सकता है इस नियम के अनुसार उदा सीन परमाणू में निम्न मानवाले उपकोश N जमा L में निम्नतर उर्जा होती है यदि दो उपकोशों का मान एक समान N जमा L हो तो N के निम्नतर मानवाले उपकोश की उर्जा निम्नतर होगी पर्माडों में कक्षकों का भरा जाना आवबाव का नियम इस नियम के नुसार पर्माडों की तलस्त अवस्था में कक्षकों को उनकी उर्जा के बर्तिक्रम में भरा जाता है विभिन कक्षकों की उर्जाओं का बर्तिक्रम है पाउली अपवर्चन सिध्धांत इस सिधान्द के अनुसार किसी भी परमाडों में दो इलेक्ट्रोन सभी चारो कौंटम संख्याओं के समान समुच्च वाले नहीं हो सकते इससे ये सिद्ध होता है कि किसी कक्षक में दो से अधिक इलेक्ट्रोन नहीं हो सकते इसके अतिरिक्त यदि किसी कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन हो तो उनके प्राचक्रन विप्रीध होने चाहिए हुंड का अधिक्तम बहुकता का नियम इस नियम के अनुसार किसी विशेश उपकोष पी डी या एफ के कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों का युग्बन तब तक नहीं होता है जब तक उस उपकोष के सभी कक्षकों में एक एक इलेक्ट्रॉन ना आ जाए इसके अतिरिक्त एकल भरे गए कक्षक में इलेक्ट्रोनों में समानांतर प्राचकरन होना चाहिए परमाणों का इलेक्ट्रोनिक विन्यास किसी कक्षक की इलेक्ट्रोन संख्या को निरूपित करने के लिए मुख्य कौंटम संख्या N को कक्षक प्रतीक के पहले लिखा जाता है जबकि कक्षक में इलेक्ट्रोनों की संख्या को मूरधांक द्वारा दर्शाया जाता है जिसे कक्षक प्रतीक के दाएं और शिर्ष पर लिखा जाता है यदि हमारे पास प्रथम उर्जाएस्तर के S कक्षक में दो इलेक्ट्रोन हो तो इसे एक S वर्ग के रूप में लिखा जाएगा हाइडोजन के लिए हिलियम के लिए लीथियम के लिए बेरिलियम के लिए बोराउन के लिए कारबन के लिए नाइटोजन के लिए आक्सीजन के लिए पून रूपेन पूरित तथा अर्थ पूरित उपकोशों का इस्थाइद्व सम्मित वित्रण पून रूपेन पूरित या अर्थ पूरित एक ही उपकोश के सभी कक्षकों में इलेक्ट्रानों का वित्रान अपिक्षा करित अधिक सम्मित होता है फाल सौरूप प्रणाली को अधिक इस्थाइद्व प्राब्त होता है विनिमय उर्जा के कारण इस्थाइद्व अर्थ पूरित या पून रूपेन पूरित सम्मित कक्षकों में विनिमय अधिक संख्या में होते हैं जसके परिणाम सोरूप इस्थाइद्व की विनिमय उर्जा अधिक होती है विनिमय का अर्थ एक इही उपकोश में इलेक्ट्रानों का एक से दूसरे कक्षक में जाने से है आईए क्रोमियम के 3D की घाद 4, 4S वर्ग और 3D की घाद 5, 4S की घाद 1 विनियासों में विनिमय की संख्या की तुल ना करें इस परकार 3D की घाद 4 व्यवस्था में इलेक्ट्रान विनिमय 6 है जो इंगित करता है कि 3D की घाद 4 विनियास में समानांतर प्राचकरण के साथ 6 संभावित व्यवस्थाएं है 3D की घाद 5 विनियास में इलेक्ट्रान विनिमयों की कुल संख्या अधिक होने के कारण इसे अधिक इस्थाइत्व प्राप्द होता है क्या आप जानते हैं परमानों इस्तर इमेजिंग से कांच की वास्तविक सनचना का पता लगाया गया इंटेल ने अपना पहला 22NM क्वार्ट कूर एटम सिस्टम एक चिप पर 2014 के आरंप में प्रस्तुत करने की योजना बनाई है सारांश आये हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं द्रवे का द्वेत वहवाहार तरंग तथा कंण प्रकृती का होता है वीवेक से गतिमान M द्रवेमान के एक कंण से संबंधित तरंग के तरंग दैर्धे निम्नवत हैं हैजन बर्ग के अनिश्रित्ता के सिध्धान के अनुसार किसी छोटे कंण जैसे की इलेक्ट्रॉन की सही स्थिति तथा सही वेक का एक साथ निर्धारन कर पाना असंभव है गणतिये रूप से इसे निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है श्रोडिंजर तरंग समीकरन जहां X, Y और Z तीन स्थान निर्धे शांग है M इलेक्ट्रॉन का द्रवेमान है H प्लांक का स्थिरांग है E इलेक्ट्रॉन की कुल उर्जा तथा V इसकी स्थितिज उर्जा है जाही इलेक्ट्रॉन तरंग का आयाम है और ये तरंग भलन कहलाता है मुख्य कॉंट्रम संख्या हमें बताती है कि किस मुख्य उर्जा इस्तर में इलेक्ट्रॉन उपस्तित है इसे N से निर्धिष्ट किया जाता है दिगंशी कौन्टम संख्या इलेक्ट्रॉन का कोणिये संवेग निर्धारित करती है इसे एल्ब द्वारा निर्धिष्ट किया जाता है चुम्ब कि ये कक्षक कौन्टम संख्या किसी विशेश उपकोश में इलेक्ट्रॉन अबर की विभिन दिशाओं से संबंदित होती है इसे एमेल से निर्धिष्ट किया जाता है आव बाव के नियम के अनुसार परमाणों की तलस्त अवस्था में कक्षकों को उनकी उर्जा के बरते क्रम में भरा जाता है पावली अपवर्जन सिध्धांद के अनुसार किसी भी परमाणों में दो इलेक्ट्रॉन सभी चारों कौांटम संख्याओं के समान समुच्चे वाले नहीं हो सकते इससे ये सिद्ध होता है कि किसी कक्षक में दो से अधिक इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते